हमने एक बार कहा था कि RCPSingh नीतीश कुमार को उतना तोड़ेंगे जितना किसी ने नहीं तोड़ा होगा। कि RCPSingh इस्तीफा देने के बाद JDU के ऊपर जो आरोप लगा रहे थे कि JDU डूबती हुई नाव है, तो आज ललन सिंह ने उसका जवाब दिया है। ललन सिंह ने कहा ना कि JDU डूबती हुई नाव नहीं है, JDU उड़ती हुई नाव है और दौड़ती हुई नाव है।
दौड़ती हुई
कि 2020 के चुनाव में जिस तरीके से चिराग पासवान ने JDU को तोड़ा है, RCPSingh उसी तरह 2025 में तोड़ना चाहते थे और NitishKumar ने उनकी पहचान करके उन्हें साइड कर दिया है। RCPSingh पार्टी में रहते हुए, पार्टी का राज्यसभा अध्यक्ष रहते हुए, पार्टी का मंत्री रहते हुए, JDU का मंत्री रहते हुए भाजपा के बारे में सोचते थे और जिसकी वजह से JDU गुस्साई और इन्हें राज्यसभा नहीं भेजा और उसके बाद वहां से मंत्री पद से भी हटाया गया। अब JDU निश्चिंत हो चुकी है कि RCPSingh के संपर्क में एक भी विधायक नहीं है और भाजपा को यह बात पता चल चुकी है। तो भाजपा क्यों लेगा RCPSingh को? RCPSingh को नेता NitishKumar ने बनाया है और वही RCPSingh नीतीश कुमार के खिलाफ बात कर रहे थे, वही RCPSingh नीतीश कुमार की बनाई हुई पार्टी को तोड़ रहे थे। RCPSingh क्या जाने कि समता पार्टी से JDU कैसे बना है, कैसे संघर्ष करके JDU बना है, RCPSingh को पता नहीं है।
नमस्कार, स्वागत है आपका The India Top पे। मेरा नाम है विशाल। अभी हम बात करेंगे RCPSingh पर और हमारे साथ मौजूद है हमारे सहयोगी शशांक पांडे। कल Bihar की राजनीति में एक बड़ा भूचाल आया, RCPSingh ने इस्तीफा दे दिया JDU पार्टी से और ये कहते हुए उन्होंने इस्तीफा दिया JDU अब डूबती हुई ना है। तो इसी पर हम चर्चा करेंगे। शशांक पांडे, आप बताइए, जो कल RCPSingh ने इस्तीफा देते हुए कहा था कि JDU अब डूबती हुई नाव है, क्या आप?
विशाल विशाल हम शुरू वहां से करेंगे कि सबसे पहले हमने एक बार कहा था कि RCPSingh नीतीश कुमार को उतना तोड़ेंगे जितना किसी ने नहीं तोड़ा होगा।
बिल्कुल।
अब देखिए RCPSingh JDU के ऊपर ये आरोप लगा रहे हैं कि JDU जो है वो डूबती हुई नाव है और इस्तीफा देते हैं।
हम्म
किस लिए इस्तीफा देते हैं? क्योंकि 9 साल में तिरपन प्लॉट, प्लॉट जो है वो खरीदे हैं RCPSingh.
बिल्कुल।
अब इसका जो है मांग रही, JDU मांग रही थी ना कि भाई आप आइए, जनता के सामने आइए और बताइए कि 9 साल में आपने तिरपन प्लॉट कहां से खरीद लिया।
जी, जी।
यही ना JDU ने कहा, और कुछ तो नहीं कहा।
जी।
बौखलाहट किस बात की थी कि आप जाकर इस्तीफा दे दिए, गलती किए होंगे तभी ना।
हम्म जी।
और बात फिर सामने आती है कि 900 रुपए का एक प्लॉट खरीदे हैं, 900 रुपए का।
नौ सौ रुपये एक प्लॉट,
तो आज JDU के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने भी ये बात कह दिया कि 900 में कहां प्लॉट मिलता है, हमें भी दिला दीजिए। और सही बात है, 900 में आजकल कहां जमीन मिल रहा है, कहीं जमीन मिल रहा है क्या?
ये सुन करके हैरत लगता है।
गांव में भी 900 का जमीन नहीं मिलेगा। गांव में चेवड़ होता है ना, चेवड़, वहां भी आपको 900 का जमीन नहीं मिलेगा।
हम्म
900 रुपए कट्ठा जमीन मिलता है क्या कहीं? और सबसे बड़ी बात कि RCPSingh इस्तीफा देने के बाद JDU के ऊपर जो आरोप लगा रहे थे कि JDU डूबती हुई नाव है, तो आज ललन सिंह ने उसका जवाब दिया है।
जी।
ललन सिंह ने कहा ना कि JDU डूबती हुई नाव नहीं है, JDU उड़ती हुई नाव है और दौड़ती हुई नाव है, आप देख लीजिएगा।
दौड़ती हुई नाव है, बिल्कुल।
और JDU अगर नाव है तो इस नाव में छेद कौन किया है?
हम्म।
NitishKumar ने RCPSingh को नेता बनाया।
हम्म।
आज आज देखिए, आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देखिए, 27 मिनट का प्रेस कॉन्फ्रेंस JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह का था। पूरा खुलासा कर दिए हैं RCPSingh का कि कैसे NitishKumar ने RCPSingh को नेता बनाया और RCPSingh ने NitishKumar को ही ठग लिया।
जी। बिल्कुल।
एग्जाम्पल के तौर पर उन्होंने चिराग पासवान का एग्जाम्पल दे दिया, क्योंकि भाजपा ने चुनाव में भी 2020 के चुनाव में भाजपा ने चिराग पासवान का सहारा लिया और वही एग्जाम्पल ललन सिंह ने आज दिया है कि 2020 के चुनाव में जिस तरीके से चिराग पासवान ने JDU को तोड़ा है, RCPSingh उसी तरह 2025 में तोड़ना चाहते थे और NitishKumar ने उनकी पहचान करके उन्हें साइड कर दिया है।
हम्म। जी। हम्म।
और सबसे बड़ी बात कि आज जिस तरीके से पूरे JDU के प्रवक्ता हो, नेता हो, RCPSingh पर बौखलाए हुए, क्यों बौखलाए हुए?
हम्म।
कारण है विशाल, यहीं पर ना हम लोग बैठकर ये बात बोले थे कि मोदी रंग में रंग गए हैं, RCPSingh रंग चुके हैं ना, पूर दिख रहा है सा, साफ तौर पर।
बिल्कुल। जी। जी।
पटना आते हैं, जब मंत्री पद से इनको हटाया जाता है, इस्तीफा लिया जाता है, स्वाभाविक सी बात है।
बिल्कुल।
JDU ने जब इन्हें राज्य राज्यसभा भेजा ही नहीं तो क्यों रहेंगे मंत्री भाई?
जी।
मंत्री पद से जब इनको हटाया गया तो एयरपोर्ट पर इन्होंने क्या कहा था कि मैं अब जमीन पे आ गया हूं, JDU को मैंने खड़ा किया था,
हम्म। बिल्कुल।
कहा था ना कि मैं अपने बल पर नेता बना हूं, NitishKumar को मैंने नेता बनाया है।
जी।
उसी पर ना JDU के प्रवक्ता अरविंद,
और ये भी कहा था प्रधानमंत्री चाहेंगे तो इस्तीफा दे देंगे, प्रधानमंत्री मांगे इस्तीफा दे देंगे।
बिल्कुल प्रधानमंत्री मांगेंगे तो।
बिल्कुल।
और इनके आपको याद होगा कि जब इन्हें राज्यसभा नहीं भेजा गया था तो ये अपने आवास पर बुलाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और उस पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन्होंने साबित कर दिया कि JDU इन्हें मंत्री बनाना ही नहीं चाहती थी।
जी।
वो तो NitishKumar ने इन पर भरोसा जताया और खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटकर इन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया था।
हम्म।
और उसके बाद इन्होंने कहा कि मुझे राज्यसभा जाने का मन कर रहा है, NitishKumar ने भेजा इन्हें और उसके बाद ये खुद मंत्री बन जाते हैं।
जी। बिल्कुल।
स्वाभाविक सी बात है JDU गुस्सा आएगी।
जी।
और JDU का एक एक नेता, आपको याद है उपेंद्र कुशवाहा का आपको बयान याद दिलाते हैं। उपेंद्र कुशवाहा ने एक बयान दिया था जब इन्हें राज्यसभा भेजना था, उस समय उपेंद्र कुशवाहा का एक बयान था कि जो पार्टी के प्रति समर्पित रहेगा पार्टी उसके प्रति समर्पित रहेगी। उस उस समय भी RCPSingh ने कहा कि पार्टी के प्रति तो हम समर्पित हैं और ये कौन लोग बता रहे हैं जो दूसरे जगह से आए हुए हैं, जो दिन रात पानी पीकर NitishKumar को गाली देते थे।
बिल्कुल।
अरे सही बात है, गाली देते थे, उपेंद्र कुशवाहा भी बोले हैं NitishKumar के खिलाफ, लेकिन आज जब पार्टी में है तो पार्टी के बारे में सोच रहे हैं, पार्टी की लाइन के अंदर में है।
हम्म। हम्म। पार्टी लाइन के अंदर में है।
लेकिन RCPSingh पार्टी में रहते हुए, पार्टी का राज्यसभा अध्यक्ष रहते हुए, पार्टी का मंत्री रहते हुए, JDU का मंत्री रहते हुए भाजपा के बारे में सोचते थे और जिसकी वजह से JDU गुस्साई और इन्हें राज्यसभा नहीं भेजा और उसके बाद वहां से मंत्री पद से भी हटाया गया।
हम्म। हम्म।
और अब RCPSingh JDU से इस्तीफा भी दे दिए। क्यों? क्योंकि बीते दिनों एक खबर छपी एक दैनिक अखबार में कि 9 साल में तिरपन प्लॉट के मालिक बन गए, हाँ अंठावन प्लॉट के, अंठावन प्लॉट के मालिक बन गए हैं RCPSingh का पूरा परिवार, चाहे बेटी हो, पत्नी हो, एक और बेटी जो Bihar में नहीं रहती है उनके भी नाम पे प्लॉट लिया गया है, लता सिंह के नाम पे।
अंठावन प्लॉट। हम्म। लता सिंह अधिवक्ता है, उन्होंने कहा है कि अधिवक्ता है मेरी बेटी।
अब बिल्कुल अधिवक्ता है।
हम्म।
आप JDU ने तो सफाई मांगा ना, JDU ने तो यही ना कहा कि आप सफाई दे दीजिए जनता के सामने।
हम्म। हम्म।
आपको याद है महागठबंधन क्यों टूटा था?
इसी कारण टूटा था।
इसी सब कारण टूटा था ना।
हम्म।
NitishKumar ने क्या कहा था तेजस्वी से कि आप सफाई दे दीजिए जनता के सामने, तेजस्वी बोले नहीं देंगे, NitishKumar साइड हट गए।
हम्म। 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 बिल्कुल।
NitishKumar समझौता नहीं करते हैं।
बिल्कुल।
बीते दिनों भी आपने देखा होगा कि जिस तरीके से अजय आलोक को क्यों हटाया गया, पार्टी लाइन से बाहर बात कर रहे थे।
जी।
और अजय आलोक का ट्वीट देखिए, कह रहे हैं कि अब सबूत दिया जाएगा, हर चीज का सबूत दिया जाएगा,
कह रहे हैं कि बम, राजनीतिक बम फूटने वाला है।
बम फूटने वाला है। और RCPSingh का यह बयान आना कि JDU डूबती हुई नाव है और ललन सिंह का यह बयान देना कि JDU डूबती हुई नाव नहीं है, दौड़ती हुई नाव है।
अच्छा, अच्छा, शशांक, एक शशांक सवाल उठ रहा है जो हमें लगता है कि तमाम दर्शकों के मन में भी सवाल उठ, सवाल उठ रहा होगा कि अब RCPSingh क्या करेंगे, कौन सी पार्टी में जाएंगे, भाजपा में जाएंगे या फिर खुद की अपनी पार्टी बनाएंगे, क्या करेंगे RCPSingh?
RCPSingh को भाजपा क्यों लेगा, क्यों लेगा?
हम्म।
RCPSingh को भाजपा इसलिए अपने साथ रखा था क्योंकि खबर ये आ रही थी कि RCPSingh के संपर्क में JDU के 10 से 15 विधायक हैं।
हम्म। जी।
बढ़ के संख्या बढ़ भी सकती है, 20 हो सकता है।
हम्म।
आपको याद है वो खबर चला था कि JDU के सभी विधायकों को पटना में कैद कर लिया गया है।
जी।
क्यों? क्योंकि RCPSingh को जब राज्यसभा नहीं भेजा जाएगा उसके बाद RCPSingh सभी विधायकों को तोड़ लेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब JDU निश्चिंत हो चुकी है कि RCPSingh के संपर्क में एक भी विधायक नहीं है और भाजपा को यह बात पता चल चुकी है। तो भाजपा क्यों लेगा RCPSingh को? हाँ, ले भी सकता है, बड़े नेता हैं, RCPSingh जाना चाहे तो भाजपा ले सकती है उनको।
क्या ऐसा नहीं हो सकता है अभी भी JDU के कुछ ऐसी बात पता हो, फिर JDU के कुछ विधायक उनके संपर्क में हो, ऐसे भाजपा को लगता होगा कि कहीं ना कहीं महाराष्ट्र के तर्ज पर ये शिंदे बन सकते हैं।
अच्छा, आप एक बात बताइए, एक ना शिंदे वाला यहाँ नहीं चलेगा ना, यहाँ NitishKumar हैं।
हम्म।
यहाँ NitishKumar इसलिए हम कह रहे हैं कि JDU किसी उड़ते हुए आदमी को टिकट नहीं देती है कि उड़ कर आए, पैसा दिए, पेटी दिए, टिकट दे दिए, ऐसा नहीं होता है। कार्यकर्ताओं को टिकट दिया जाता है JDU में। आपने भी देखा होगा राज्यसभा किसको बनाया गया, कौन है खीरी महतो?
बिल्कुल। खीरू महतो को झारखंड से आते हैं, आदिवासी समाज से आते हैं, संघर्ष किए हैं।
संघर्ष किए हैं ना NitishKumar के साथ, कब से हैं?
बहुत पुराने समता पार्टी से थे जब तब से।
तब समता पार्टी से हैं। एमएलसी अभी दो बनाया गया दो व्यक्ति को, कौन थे?
बिल्कुल।
पार्टी में, एकदम पार्टी में थे, सक्रिय कार्यकर्ता थे।
पार्टी लाइन। हम्म। हम्म।
अब यही चीज देखिए सभी पार्टियां कर रही हैं, राजद भी, राजद ने भी किया, भाजपा ने भी किया, लेकिन JDU तेजस, माफ करिएगा, नीतीश कुमार के खिलाफ नहीं जाएगी, नीतीश कुमार के लिए बगावत नहीं करेगी JDU खास करके। और आज देखिए जिस तरीके से ललन सिंह ने ये बात कही है कि RCPSingh को नेता नीतीश कुमार ने बनाया है और वही RCPSingh नीतीश कुमार के खिलाफ बात कर रहे थे, वही RCPSingh नीतीश कुमार की बनाई हुई पार्टी को तोड़ रहे थे।
बिल्कुल।
RCPSingh क्या जाने कि समता पार्टी से JDU कैसे बना है, कैसे संघर्ष करके JDU बना है, RCPSingh को पता नहीं है।
बिल्कुल।
और वाकई में जिस तरीके से RCPSingh ने JDU के ऊपर आरोप लगाया कि JDU डूबती हुई नाव है, वो RCPSingh ये साबित करना चाहते थे कि जिस नाव से हम निकल गए वो डूब चुका है, क्योंकि जिस पार्टी से हम जा रहे हैं वो पार्टी अब डूबने वाली है।
हम्म।
तो आज ललन सिंह ने ये साबित कर दिया कि ये पार्टी डूबेगी नहीं, ये पार्टी दौड़ेगी। आज ललन सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या किया, क्या कहा कि हम 43 पर क्यों आ गए, हमारे खिलाफ षड्यंत्र रचा गया था और वो षड्यंत्र फिर से दोहराया जा रहा था।
जी। जी।
वो JDU के नेता नीतीश कुमार ने पहचान लिया और उस व्यक्ति को JDU से बाहर निकाल दिया।
हम्म।
बाहर क्या निकाला, RCPSingh खुद आज JDU छोड़ दिए। क्यों, क्यों छोड़े? क्योंकि उनके ऊपर आरोप लग रहा था कि उन्होंने भ्रष्टाचार किया है। ये भ्रष्टाचार ही ना है, 9 साल में अंठावन प्लॉट भ्रष्टाचार ही ना है।
बिल्कुल। जी।
900 में कहाँ प्लॉट मिलता है, ये तो भ्रष्टाचार ही ना है।
ये तो हर कोई लेना चाहेगा, हमारे दर्शक भी चाहेंगे लेना।
बिल्कुल लेना चाहेगा, सबको ही लेना चाहेगा भाई, हम आप सबको ही लेना चाहेगा। सब नेता कहेगा भाई कि 900 में प्लॉट कहाँ मिलता है, हमको भी दिला दीजिए।
बिल्कुल।
RCPSingh दिखा रहे हैं 900 में प्लॉट मिलता है, 900 में प्लॉट कहीं मिलता है। और क्या JDU ने क्या कहा है, आपसे सफाई मांगा था, आप तो तुरंत गए इस्तीफा दे दिए, क्योंकि आप भी मूड बना चुके थे कि कहीं पार्टी थोड़ा सा कुछ क्लू, क्लू छोड़े और हम इस्तीफा दे दें, कुछ भी बोले हम इस्तीफा दे दें।
बिल्कुल।
आपने अभी तक JDU ने चुप्पी साधी थी, अभी तक।
जी।
बस एक दिन अरविंद निषाद ने RCPSingh पर प्रहार किया था, वो भी कारण था क्योंकि RCPSingh ने यह कह दिया था कि नीतीश कुमार को नेता हम बनाए हैं, नीतीश कुमार को नेता RCPSingh बनाए हैं कि RCPSingh को नेता नीतीश कुमार बनाए हैं।
बिल्कुल।
लेकिन देखिए क्या होता है, अब तो RCPSingh JDU छोड़ चुके हैं और देखने वाली बात यह होगी कि RCPSingh किस पार्टी में जाते हैं या फिर पार्टी बनाते हैं।
जी। देखिए, एक सवाल, आखिरी सवाल है, जिस तरीके से इससे पहले भी अगर हम बात करें, शरद यादव ने पार्टी छोड़ दी, इससे पहले भी जॉर्ज फर्नांडिस ने पार्टी छोड़ दिया, अब ये राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, पहले पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, राज्यसभा सांसद थे, पूर्व केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं, क्या इससे JDU को कोई नुकसान होने वाला है? इतने बड़े राष्ट्रीय स्तर के नेता छोड़ रहे हैं JDU को, कोई नुकसान देखने को मिलेगा क्या?
शरद यादव ने पार्टी छोड़ा था तो तोड़ दिया था,
जी।
पार्टी तोड़ के गए थे ना, लगभग एक पार्टी बना चुके थे,
हम्म हम्म। नीतीश नीतीश NitishKumar ने खुद उनको हटा दिया।
हटा दिया था, पार्टी बना लिया अलग एक, ठीक है।
हम्म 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 हम्म।
क्या कुछ हुआ क्या, नुकसान हुआ क्या?
नहीं,
RCPSingh छोड़कर गए हैं, NitishKumar को तोड़ना इतना आसान नहीं है, लेकिन हाँ बड़े नेता थे, थोड़ा बहुत नुकसान होगा बिल्कुल।
थोड़ा बहुत नुकसान होगा।
तो भाई स्वाभाविक सी बात है, कार्यकर्ता जाता है तो नुकसान होता है।
किसमें, विधायकों में नुकसान होगा या फिर वोटर्स में नुकसान होगा या फिर के एक समाज में मैसेज आएगा?
देखिए वोटर्स में, देखिए वोटर्स में तो नुकसान नहीं होगा।
हम्म
NitishKumar भी कुर्मी के नेता है, RCPSingh भी कुर्मी है, लेकिन आपको एक बात हम याद दिला दें कि JDU का नाराज होने का एक दो और कारण है।
हम्म हम्म
नालंदा में RCPSingh कहते हैं कि मेरा जन्म नालंदा में हुआ है, न पटना में हुआ है, पटना में बख्तियारपुर में हुआ है, हम यहाँ के हैं।
हम्म, और NitishKumar का बख्तियारपुर में। हम्म हम्म हम्म
ये बात कहना जरूरी था, आप JDU के नेता हैं। और एक और बात, ललन सिंह की जाते जाते एक और बात आपको याद है, ललन सिंह ने आज क्या कहा कि हम राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, हम केयर टेकर हैं, हम केयर टेकर हैं, NitishKumar हमारे नेता हैं, NitishKumar मालिक हैं, हम लोग केयर टेकर हैं।
हम्म बिल्कुल जी। हम्म हम्म हम्म
और NitishKumar ने पार्टी हमें दिया, हम पार्टी को तोड़ देंगे।
बताइए।
केयर टेकर ने पार्टी नाव में छेद कर दिया।
हम्म
किस RCPSingh के बारे में बोल रहे थे?
साजिश के कारण तिरालीस पे आ गए।
बिल्कुल साजिश रचा जा रहा था और ये साजिश JDU पहचान गई थी कि 2025 में बड़ा खेल होने वाला है, उसके पहले संभल जाइए।
हम्म कहीं ये खेल भाजपा की तरफ से नहीं होने वाला था।
बिल्कुल स्वाभाविक सी बात है, 2020 में JDU को किसने तोड़ा था? चिराग पासवान के लास्ट मोमेंट तक चिराग पासवान का, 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 चिराग पासवान कहते रहे हम एनडीए के नेता हैं, एनडीए के नेता हैं, एनडीए के नेता हैं।
हम्म कंफ्यूजन क्रिएट हुआ था।
JDU ने ये कह दिया कि एनडीए के नेता चिराग नहीं, लेकिन भाजपा ने कहीं कहा है कि चिराग एनडीए के नेता नहीं है, एनडीए के सदस्य नहीं है।
नहीं। हम्म
उसी तरह RCPSingh तोड़ते।
तो देखा आपने और सुना आपने किस तरीके से RCPSingh ने पार्टी छोड़ा और डूबती हुई नाव कह कर छोड़ा है। आज तमाम बातें प्रेस कॉन्फ्रेंस के दरमियान हुई है। JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने खुद तमाम जो बातें थी उनका खुल कर सब करारा जवाब दिया है और पूरा बात को क्लियर भी मीडिया के सामने कर दिया है। और हमारे सहयोगी शशांक पांडे ने भी पूरा मामला समझाया, क्योंकि हम लोग लगातार इस पर फोकस कर रहे थे, इसको फॉलो कर रहे थे। हमने बिल्कुल हम लोग लगातार बात कर रहे थे RCPSingh किस तरीके से सीएम NitishKumar को कमजोर कर रहे हैं, RCPSingh किस तरीके से JDU पार्टी को कमजोर कर रहे हैं, किस तरीके से RCPSingh NitishKumar के पैरेलल अपनी जो है एक कद को ऊंचा करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही साथ NitishKumar को कहीं ना कहीं नीचा दिखाने के भी वो लगातार कोशिश करते रहते हैं।
सबसे पहले हम लोग दिखाए थे विशाल,
जिस तरीके से वो शक्ति प्रदर्शन अपने आवास पर पटना में करते थे, इसके कारण उनका देखिए आप पटना का आवास भी छीना गया। कहीं ना कहीं ये सब तमाम जो चीज़ें हैं उनके अंदर दर्द है, जिनके कारण वो उन्होंने पार्टी छोड़ा, तो वो दर्द कहीं ना कहीं देखने को मिला। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके बता सकते हैं।
वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और हमारे पेज को आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक कर दीजिए और यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब कर दीजिए।
बिल्कुल।
और क्या,
ये तो कहने वाली बातें हमारे दर्शक हैं, तो आपको पता ही होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना हमारे वीडियो, तो फटाफट आप शेयर कीजिए।
बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद।